नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का Happyinvestors के एक और नए एपिसोड में। Happyinvestors यूट्यूब की एकमात्र जगह जहां पर आपको मिलते हैं छोटे-छोटे वीडियोस में बड़े-बड़े multibagger और बड़े-बड़े Stockmarket के न्यूज़। सबसे पहले आपके लिए डिस्क्लेमर, आज दोस्तों मैं बात करूंगा रतन इंडिया एंटरप्राइज की। काफ़ी दिनों से इसके अंदर या तो लोअर सर्किट लग रहा है या फिर स्टॉक आगे बढ़ ही नहीं रहा है, गिरावट देखने को मिल रही है स्टॉक में। तो देखेंगे आज क्या है इसके अपडेट्स और फ्यूचर क्या है रतन इंडिया इंफ्रास्ट्रक्चर, रतन इंडिया एंटरप्राइज का। तो हम बात करेंगे आज उस शेयर के अपडेट के बारे में। तो चलिए बिना देर करते हुए जाते हैं चार्ट पर। तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का रतन इंडिया एंटरप्राइज के Zerodha के चार्ट सेक्शन में। आज बात करेंगे हम आगे क्या करना है, क्या रहेगा हमारी रणनीति, क्या रहेगी हमारी स्ट्रेटजी। तो देखिए, मैंने आपको अपने पुराने वीडियोस में भी बताया था कि मैं इस स्टॉक पर काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट हूँ, लेकिन हर स्टॉक में कोई भी स्टॉक जब भी आप बाई करें तो उसका एक इंट्रिंसिक वैल्यू होता है, एक अच्छा प्राइस होता है, एक वैल्यूएबल प्राइस होता है जहाँ पर उसे बाई करना सही रहता है। और मैंने अपने स्टॉक्स के पुराने वीडियोस में भी जब रतन इंडिया को मैंने कवर किया था, मैंने आपको बताया था कि मैं इस स्टॉक पर काफ़ी बुलिश हूँ क्योंकि इनके जो प्रोडक्ट्स हैं वो लाजवाब है। हमें हाल ही में यहाँ पर स्टॉक में गिरावट देखने को मिली थी इस जगह पर, उसके बाद स्टॉक ने वापस से मोमेंटम दिखाया था। और अभी जिस फेस में मुझे ये स्टॉक नज़र आ रहा है, जिस तरह से मुझे वॉल्यूम कैंडल्स नज़र होते हुए आ रही है, तो दोस्तों क्योंकि ये स्टॉक बहुत ही कम समय में बहुत ही बड़ी रन, बहुत ही बड़ा रन, बहुत ही बड़ी अपसाइड मूवमेंट दिखा गया है, तो अब जाहिर सी बात है कि इस स्टॉक में जब भी कोई पुराने Investors होंगे जिन्होंने ये स्टॉक दो रुपये में, तीन रुपये में, पाँच रुपये में, ऐसे दस रुपये में बाई किया होगा, तो उन्होंने इस स्टॉक को अब प्रॉफिट बुकिंग के लिए शुरू कर दिया होगा, प्रॉफिट बुकिंग करना, ठीक है। और यही इस स्टेज पर अभी फ़िलहाल हो रहा है दोस्तों। मैं आपको कहना चाहता हूँ, मैंने ये स्टॉक आपको रिकमेंड किया था करीब करीब पच्चीस रुपये के आसपास, सत्ताईस रुपये के आसपास। तो अभी खुशी होगी आप सबको जानकर कि जो लोगों ने वो स्टॉक ख़रीदा था मेरे वीडियोस को देख करके, मेरे व्यूअर्स ने, तो उनको बहुत बहुत बधाई। आप अभी अच्छे खासे प्रॉफिट में होंगे। और मैं, अगर आप लॉन्ग टर्म की अवधि के लिए इस स्टॉक को रखना चाहते हैं तो मैं इस स्टॉक में लॉन्ग टर्म की अवधि के लिए काफ़ी बुलिश हूँ। अभी के फंडामेंटल के हिसाब से कंपनी काफ़ी साउंड नज़र आ रही है, काफ़ी अच्छी नज़र आ रही है। अभी इनका जिस तरीके से सेल्स हो रहा है उस हिसाब से अगर उनका रिजल्ट भी अच्छा आता है तो कंपनी में हमें और भी ज़्यादा अपसाइड देखने को मिल सकती है। फ़िलहाल दोस्तों कुछ कहा नहीं जा सकता, ये स्टॉक में हमें प्रॉफिट बुकिंग नज़र आ रही है, तो हो सकता है कुछ दिनों में वापस से ये स्टॉक अपर सर्किट में हमें दिख जाए एक बार कंसोलिडेट, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि ये कंसोलिडेट करे काफ़ी लंबे समय तक यहाँ पर, तो कुछ भी हो सकता है स्टॉक में। लेकिन आपको अपने रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो को ध्यान में रखते हुए, अपने सारे रिस्क को बैलेंस करते हुए ही कोई डिसीजन लेना है। अगर आप प्रॉफिट बुकिंग करना चाहते हैं तो थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, वरना लॉन्ग टर्म के लिए ये स्टॉक मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है, मैं खुद इस पर काफ़ी बुलिश हूँ।
और आपको हर गिरावट में इस स्टॉक को थोड़ा थोड़ा करके एसआईपी के फॉर्म में बाई करने में कोई हर्ज नहीं है। आई होप आपको मेरा ये वीडियो समझ आया होगा। अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता देते हैं, बता सकते हैं। हम ऐसे ही छोटे छोटे तीन चार मिनट के वीडियोस में आपके लिए multibagger न्यूज़ लाते रहते हैं, तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि आपको रोज़ हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो मिलेंगे फिर से किसी अच्छे वाले एपिसोड के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए Happyinvestors. Bye bye.